Good morning sixth class. आज हम यहाँ पे आपकी unit first food where does it come from को स्टडी करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने फूड मटेरियल एंड सोर्सेस के बारे में स्टडी किया था। आज जो हम यहाँ पे टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो फूड हैबिट्स ऑफ एनिमल्स जो हैं डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हम पढ़ेंगे कि जो एनिमल्स हैं आपके आसपास वो क्या खाते हैं। अभी तक हमने जो प्लांट हैं उनके बारे में स्टडी किया कि प्लांट जो हैं वो अपना खाना खुद बनाते हैं और आप लोगों को पता है कि वो कौन सी प्रोसेस से बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस से, ठीक है। <clears throat> लेकिन एनिमल्स जो हैं वो फोटोसिंथेसिस नहीं करते, वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं, प्लांट्स से अपना फूड ऑब्टेन करते हैं। तो बहुत सारे एनिमल्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं और सभी एनिमल्स जो हैं वो एक जैसा खाना नहीं खाते। तो हम डिफरेंट जो उनकी हैबिट्स हैं उनके बारे में हम यहाँ स्टडी करेंगे और उनके एग्जाम्पल्स को देखेंगे। तो फर्स्ट जो है फूड हैबिट्स ऑफ एनिमल्स, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था कि plant make their own food, वो अपना खाना बनाते हैं। किस प्रोसेस के थ्रू बनाते हैं बेटा? फोटोसिंथेसिस के थ्रू, ठीक है। लेकिन जो एनिमल्स हैं, all animals including human being, हम लोग भी depend on plants for food. हम लोग पूरी तरह से प्लांट्स पे डिपेंड है, वहीं से अपना खाना लेते हैं, ठीक है। अब कुछ एनिमल्स जो हैं वो प्लांट्स को पसंद नहीं करते, तो उन्हें अलग तरह से खाना चाहिए। जैसे कि दे आइदर ईट प्लांट और अदर एनिमल्स, वो एनिमल्स को भी कंज्यूम करते हैं और प्लांट्स को भी कंज्यूम करते हैं। तो इस तरह से उनकी हैबिट्स अलग-अलग हैं, जो कि हैं हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनिवोरस। ये नाम आप लोगों ने सुने होंगे, इनके बारे में हम अभी स्टडी करें। जो फर्स्ट है यहाँ पे जो फूड हैबिट्स में, उसे हम बोलते हैं हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स वो एनिमल्स हैं जो पूरी तरह से प्लांट्स पे डिपेंड, ठीक है। Plant eating animal like cow, horse, elephant और भी बहुत सारे हैं, शिप, गोट, जो कि प्लांट्स पे कंप्लीटली डिपेंड है। अपना खाना जो है वो लीव्स से, ठीक है, उनकी ब्रांचेस से, रूट्स से, सीड्स हैं और जो फ्रूट्स हैं उनसे लेते हैं। उन्हें हम क्या बोलते हैं बेटा? हर्बीवोर्स। क्या बोलते हैं? हर्बीवोर्स, ठीक है। तो ये डेफिनेशन आप लिख सकते हो, plant eating animals like cow, horse, elephant are known as herbivores. Okay. <clears throat> जैसे देखिए एनिमल लाइक स्क्विरल जो है, स्क्विल जो है और माइस है, ठीक है, इन हैव शार्प और कटिंग टीथ्स होते हैं इन द फ्रंट। देखिए आपने उनके टीथ्स जो हैं काफ़ी शार्प होते हैं। स्क्विल जो है उसको अगर आप ग्राउंड नट दोगे तो बड़ी जल्दी से उसे खा जाती है, ठीक है। इसी तरह से माइस जो है उसके भी काफ़ी शार्प टीथ हैं, वो किसी भी चीज़ को काट सकते हैं। तो ये प्लांट्स जो हैं उनसे अपना खाना लेते हैं। इसके अलावा जो काउ और बुफेलो हैं have flat and blunt molar, ठीक है। मोलर क्या है? टीथ्स हैं। उनके दांत कभी देखे हैं आपने काउ और बुफेलो के? देखना ध्यान से। तो वो जो है प्लांट्स प्रोडक्ट को जिसे आप, अ, जनरेट करते हो, प्लांट का जो वेस्ट पार्ट है सीड को एक्सट्रैक्ट करने के बाद, ठीक है, उसे वो कंज्यूम करते हैं, which they use to chew, उसको काफ़ी देर तक वो चबाते हैं, एंड ग्राइंड ग्रास, ठीक है। ये जो चू करना और ग्राइंड करना होता है ये कहलाता है मैस्टिकेशन। क्या कहलाता है बेटा? मैस्टिकेशन। ये स्पेल्स भी आपको याद करनी है। तो मैस्टिकेशन का मतलब कि जो प्लांट प्रोडक्ट है आपके पास उसे इन एनिमल्स के थ्रू चू करना और ग्राइंड करना, क्योंकि प्लांट्स जो हैं वो उन्हें डाइजेशन में टाइम लगता है, उनको अच्छे से चबाना पड़ेगा, फिर ग्राइंड करना पड़ेगा ताकि वो डाइजेस्ट हो सके। इन <clears throat> प्लांट्स का, सॉरी, इन एनिमल्स की जो इंटेस्टाइन होती है वो भी छोटी होती है, ठीक है। उसमें जैसे आपने देखा है कि काउ जो है फूड कंज्यूम करने के बाद उसको <clears throat> वो दोबारा से अपने माउथ में लेके आती है, जिसे हम क्या कहते हैं, कड कहते हैं, ठीक है। और ये जो कड है उसे वो धीरे धीरे चू करती रहती है और उसे डाइजेस्ट कर पाते हैं। नेक्स्ट जो एनिमल है हमारे पास वो कार्निवोर्स है, ठीक है। कौन कौन से हैं कार्निवोर्स में? Animals that eat other animals are known as carnivores. कि जो एनिमल्स दूसरे एनिमल्स को खाते हैं उन्हें कार्निवोर्स कहते हैं। याद आया आपको कौन से हैं? सबसे पहले हमारे मन में नाम आता है लॉयन का, ठीक है। वो खाता है ना किसको? डियर। तो यहाँ पे वॉल्स हैं, ईगल है, ये जो एनिमल्स हैं ये दूसरे एनिमल्स को कंज्यूम करते हैं और इन एनिमल्स को हम क्या कहते हैं? कार्निवोर्स, ठीक है। कार्निवोर्स, बर्ड्स भी कार्निवोर्स होते हैं, एनिमल्स ही नहीं बर्ड्स भी हैं जिसमें ईगल आता है, मैंने आपको एग्जांपल दिया है यहाँ पे।
Carnivores bird have strong pointed beak होती है, मतलब बिल्कुल नुकीली सी, जिससे कि वो जो मीट है उसे आसानी से कंज्यूम कर सकती है, यूज टू टीयर फ्लैश, ठीक है। नेक्स्ट जो कार्निवोर्स एनिमल्स होते हैं इनके काफ़ी लॉन्ग और शार्प कैनाइंस होते हैं। कैनाइंस जो पॉइंटेड टीथ होते हैं उनको हम कैनाइन बोलते हैं और ये भी मीट को टीयर करने के लिए वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। देखा हो आपने डॉग्स के हैं, लॉयन के हैं, ठीक है। नेक्स्ट बेटा कुछ सिंपल से और स्मॉल एनिमल्स भी होते हैं जो कार्निवोर्स में आते हैं, जैसे कि फ्रॉग है। फ्रॉग सबने देखा होगा। फ्रॉग के पास एक लॉन्ग स्टिकी टंग होती है, वो अपनी टंग को रोल करके रखता है। जब उसको कोई इंसेक्ट दिखाई देता है तो वो अपनी टंग को इस तरह से ओपन करता है, which they use to catch their prey, और उसको अपनी टंग पे चिपका लेता है और उसे फोल्ड करके अपने मुंह के अंदर ले जाता है, ठीक है। <clears throat> इसी तरीके से स्नेक भी है। स्नेक जो है अपने प्रे को कंप्लीटली कंज्यूम कर लेता है, पूरे को एक साथ ले लेता है, ठीक है, और उसे धीरे धीरे कंज्यूम करता रहता है। और इसके पास दो छोटे छोटे टीथ्स भी होते हैं जिससे ये हमें काट लेता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे कार्निवोर्स हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कार्निवोर्स हैं, जिसमें बर्ड्स भी हैं, <clears throat> एनिमल्स भी हैं, स्मॉल एनिमल्स भी हैं, स्नेक भी हैं। कार्निवोर्स जो हैं वो हेल्प करते हैं, सॉरी <clears throat> कंज्यूम करते हैं अदर एनिमल्स को। नेक्स्ट आते हैं ऑमनीवोर्स। ऑमनीवोर्स में animals that eat both plant and animals, ठीक है, जो दोनों को मतलब प्लांट को भी कंज्यूम करते हैं और एनिमल को भी कंज्यूम करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, ऑमनीवोर्स। तो इसका एग्जाम्पल अगर दें तो हम लोग हैं, हम में से कुछ जो हैं वो पूरी तरीके से प्लांट्स पे डिपेंड हैं और कुछ एनिमल्स को भी कंज्यूम करते हैं, जैसे चाइना वाले हैं, ठीक है, वो सब, सभी एनिमल्स को खा लेते हैं। Animals that eat both plant and animals are known as omnivores. कौन से? ह्यूमन एंड क्रो, ठीक है। क्या करते हैं ये? अपने खाने के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म को किल करते हैं और वहाँ से फूड ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। Some carnivores and omnivores do not kill other animals for food, नहीं मारते उन्हें, ठीक है। कुछ जो कार्निवोर्स हैं और ऑमनीवोर्स हैं उन्हें मारते नहीं हैं। <clears throat> इंस्टेड इसके अलावा क्या करते हैं वो, they consume the meat of animals, ठीक है, जो मतलब मर जाते हैं ऑलरेडी किसी वजह से, तो वहाँ से उनका मीट कंज्यूम करते हैं, जिसमें कि जो इस तरह से वो हमारी मदद भी करते हैं, क्योंकि जो मरे हुए एनिमल हैं वो हमारे एनवायरनमेंट को पोल्यूट करेंगे, तो जो ऑलरेडी मर चुके हैं उनका मीट जो है ये कंज्यूम करते हैं, जिसमें आते हैं वल्चर्स हैं, क्रो है, जैकल है, ठीक है, ओके।